पिछले कुछ सालों में Karnataka को टैक्स ट्रांसफर और ग्रांट्स देने के अन्याय का आरोप लगाते हुए सूबे के मुख्यमंत्री Siddaramaiah Modi Sarkar के खिलाफ हल्ला बोल कर रहे हैं। केंद्र सरकार के सौतेले व्यवहार के खिलाफ Karnataka Congress ने Modi Sarkar के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया। राज्य के सीएम के नेतृत्व में पूरी कैबिनेट दिल्ली पहुंच गई है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। Karnataka के मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने 7 फरवरी को दिल्ली के जंतर मंतर पर केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। इसमें सीएम के साथ उनकी पूरी कैबिनेट और Congress के विधायक मौजूद रहे। Karnataka का आरोप है कि केंद्र सरकार हमें ना तो टैक्स का हिस्सा दे रही है और ना ही आर्थिक मदद कर रही है। इस प्रदर्शन को चलो दिल्ली नाम दिया गया। Karnataka के मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने बताया कि हम सौ रुपए केंद्र सरकार को भेज रहे हैं, लेकिन बारह तेरह रुपए ही वापस मिल रहे हैं। Karnataka के अलावा केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना भी केंद्र सरकार पर फंड्स के बंटवारे में भेदभाव का आरोप लगा चुके हैं। Karnataka की Congress सरकार का आरोप है कि अनुदान देने में केंद्र सरकार Karnataka के साथ भेदभाव कर रही है। राज्य सरकार ने सुविधाओं के प्रावधान में भी Karnataka के लोगों के साथ अन्याय के आरोप लगाए हैं। Congress ने हैशटैग मेरा टैक्स मेरा अधिकार का नारा देकर सोशल मीडिया पर प्रदर्शन में लोगों से जुड़ने की अपील की थी। Karnataka के मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने कहा कि टैक्स कलेक्शन के मामले में महाराष्ट्र नंबर वन है तो Karnataka दूसरे नंबर पर है। इस साल Karnataka ने टैक्स कलेक्शन में चार दशमलव तीन जीरो लाख करोड़ का योगदान दिया, जबकि राज्य के डेप्यूटी सीएम डीके शिवकुमार ने कहा कि हम अपना अधिकार चाहते हैं, हमें सिर्फ तेरह प्रतिशत मिल रहा है, मुझे नहीं पता कि हमें क्या मिलना चाहिए, दूसरे राज्यों को कितना हिस्सा मिलता है मुझे इससे भी मतलब नहीं है। केंद्र सरकार गुजरात को जो हिस्सा देती है वही हिस्सा हमें भी चाहिए। डीके शिवकुमार के अनुसार भारी बारिश के दौरान प्रभावित हुए किसानों को मदद पहुंचाई जा सके, इसके लिए अभी तक केंद्र सरकार से कोई राहत नहीं मिली है। वहीं दक्षिण भारत के एक और राज्य केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन भी दिल्ली पहुंच चुके हैं। सीएम विजयन भी हाल ही में पेश किए गए अंतरिम बजट में केरल के साथ सौतेले बर्ताव करने का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन करने पहुंचे हैं। बुधवार को जहां Karnataka Congress ने प्रदर्शन किया तो उसके अगले दिन यानी गुरुवार को केरल की तरफ से भी प्रदर्शन किया जाएगा। db live ki report.